हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टो मैं चैनल आज मैं आपको सुना रही हूं अच्छल मुनी जी महाराज जी के बोट अच्छी अच्छी यादगार कुछ अच्छी सीखें बाते कि महाराज अपुक्सर सुनाया करते क्या तुम्हारी एक फेक्ट्री लगवा दू दो फेक्ट्री लगवा दू और वो भी बिना पैसे की अच्छी याई एक तो शूगर सेक्टरी, वो तूसरी है, आइस सेक्टरी, शूगर सेक्टरी कहां लगानी हैं, शूगर सेक्टरी लगानी हैं, अपने मुँ पेक्टरी से हमेशे में अच्छा बोलो लेगुनं करो माराज जी है, जादा दिन ने चले gonnaются कि n वि तुम कहो तो लगवा दूगा भाईया तुम्हारी की तो सभी श्रावगन बोले हां माराज जी लगवा तो तमसे ओ देखा किने दिन चलेगी फैक्टरी दिमाख में तो लगाओ तुम सभी आइस की फैक्टरी बिना पैसे की कोई भी बात हो तुम मिन्ट मिन्ट में गरम हो जाते हैं और मुव में क्या लगाओ शूगर की फैक्टरी शूगर मिन्स की तुम अच्छा अच्छा बोलो सबसे कई बार गुसा आता है दो परकार का एक गुसा तो होता है आ रहा है लेकिन वो चीप से मैच नहीं हुआ माइंड तक आया पर जीप तक नहीं गया तो वो कम नुकसान दायक होता है एक होता है गुसा जब वो अंदर पी गया यानि उससे कोई ना कोई बिमारी आज़ती है एक होता है गुसा खतम करने का मतलब क्या तरीका है गुसे को खतम करने का लड़ाईयां कम होने का है कि अपने क्रोध को क्रोध आने वाले भावों को खतम करना यह तो सादुवी कर सकते हैं और यह बहुत कठिन काम है कहने में असान है इतना असान नहीं है सभी शिरावक गंडेर बोला कि गुरु जी को कि मुँ में सुगर फैक्टरी और दिमाख में आइस फैक्टरी हम लगा लेंगे लेकिन वाच चल लेको नहीं ज्यादा दिन तक तु महारा जी बोले कि तुम धीरे धीरे जब तुम किसी भी चीज का प्रयास करते हो तो उसमें सफलता जरूर मिलती है और दिड़ दिड़ जब प्रयास होता है तो तुम्हें मुँ में शुगर की फैक्टरी लगा के मौन रहना है जब भी ऐसा कुछ हो मेरी बातों को याद करके मौन रहकर उस शुगर की फैक्टरी को लगाना है कोई कितना भी गलत बोले तुम्हें पलट कर शुगर जैसा ही अच्छा जवाब देना है तो तो मेरा सुनाने का प्रयास सफल होगा परना तो सुनाने में क्या फाइदा तो उस दिमाख में जो आईस की फैक्टरी है आईस की फैक्टरी मेंस कि तुम ठंडे रहो हर समय तुम्हारा दिमाख टेमपरेचर से फ़रा लो टेमपरेचर में आकर वो एकदम खूल हो जाए तो सभी बोले कि आप बिना पैसों की प्यक्ति लगवा रहा हूं भाई तो लगवा लो भही तुम सब भाई तो सभी श्रावगन बोले कि हाँ माया जी लगवा दो और क्या बताते थे वे जीवन की अच्छे च्छे बाते कुछ इसमें से हम कुछ तो पुछ तो अपने जीवन पर जुरूर लागू करते हैं जू जैसा जाता है पुर्देव महाराज जी ने कहा हरे भाईयों इन फैक्ट्रियों को कभी बंद मत कोने देना इन फैक्ट्रियों को चालू रखोगे तो तुम्हारे कुछ ना कुछ लाब कुछ ना कुछ चिंदगी में स्वस्थे के लाब रोग कम होंगे ऐसे बहुत से लाब तुम्हें होंगे और वो तुम्हें खुद समय समय पर पता चलेंगे इन फैक्ट्रियों को चालू रखना कभी बंद मत होने देना यह है बिना पैसे की फैक्ट्रिया है और गुरु महाराज जी लगवा रहे हैं तो जो जो लगवाना चाहता है अपने जीवन में लगा ले बाई